क्या आपके भी keypad mobile par OTP आपको नहीं प्राप्त हो रहा है? क्या आपके भी keypad mobile par OTP नहीं आ रहा है, OTP मैसेज नहीं आ रहा है? मुझे भी ये प्रॉब्लम आ रही थी, लेकिन मैंने इसे सॉल्व किया है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि मेरे पास है सैमसंग का keypad phone, आपके पास सैमसंग का या नोकिया का या अदर किसी चाइनीज़ कंपनी का keypad phone है, उसमें आप OTP प्राप्त करना चाहते हैं लेकिन OTP आपको रिसीव नहीं हो रहा है, तो आप कैसे उसे अपने फ़ोन में OTP receive कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि आपके स्मार्टफोन में जो सिम कार्ड डली हुई है उस पर रिचार्ज है कि नहीं है, ठीक है। रिचार्ज होना बहुत ज़रूरी है और उसमें एसएमएस वाला रिचार्ज हो, ठीक है। अगर आप यूपीआई वगैरह क्रिएट कर रहे होंगे तब भी आपको OTP चाहिए ही चाहिए, वेलकम OTP चाहिए ही आपको। तो यहाँ पे मुझे ये प्रॉब्लम आ रही थी, मैं अपने चैनल को रिकवर कर रहा था, एक हमारा यूट्यूब चैनल है उसे मैं रिकवर कर रहा था, तो उसकी सिम जो नंबर है इस फ़ोन में डला हुआ था। तो वहाँ पे मैं टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन किया हूँ, तो वहाँ पे मैं टू स्टेप वेरिफिकेशन करने के लिए यहाँ पे OTP चाह रहा था, लेकिन इस फ़ोन में OTP आ नहीं रहा था। तो मैंने क्या किया, मैंने इस स्मार्टफोन में देखा कि क्यों नहीं आ रहा है, तो मुझे यहाँ पे दिखाई दिया कि जो मैसेज वाला ऐप होता है उसके अंदर इस तरीके से इनबॉक्स हमारा भरा पड़ा था पूरा, ठीक है। तो देखो आपको भी इस तरीके से मिल रहा है, तो आपको ये देखो ये बटन है, ये वाला कॉर्नर पे, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नीचे की तरफ करना है इस तरीके से, ये डिलीट मल्टीपल लिखा है, इस पर क्लिक करना है और ये सभी मैसेज को इस तरीके से टिक करना है और सभी मैसेज यहाँ से डिलीट डाल कर दीजिए, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, हमारे फ़ोन की जो मेमोरी होती है वो भर जाती है। आप जानते हैं keypad phone में वैसे भी स्टोरेज ज़्यादा नहीं होता है। ये आपको करना है। अब आपके पास OTP भी रिसीव होगा और आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। नेटवर्क आना चाहिए, रिचार्ज होना चाहिए, इसमें ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो वीडियो आपकी कैसी लगी हमें ज़रूर कमेंट में बताएं।